Hey guys, welcome back to a new video. ये रहा redmi 13 5G। अगर आपने भी इसको परचेज़ किया है तो आपको परचेज़ करते ही एक नया अपडेट आ चुका होगा, जो कि Xiaomi HyperOS 104.0 का अपडेट था। इस अपडेट का इस वीडियो के अंदर पूरा रिव्यू आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। बात करेंगे इस अपडेट के बाद में क्या हमको कुछ नया फीचर मिला है, बैटरी परफॉर्मेंस, चार्जिंग और गेमिंग परफॉर्मेंस कैसे मिल जाएगी, सब कुछ एकदम डिटेल के अंदर बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करें, चैनल पर चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करो। So let's begin. तो अपडेट का वर्जन 104.0 का और अपडेट का साइज़ आपको लगभग 815 MB का देखने को मिलता है। चेंज लॉग की बात करी जाए तो चेंज लॉग के अंदर यहाँ पर आपको जून का सिक्योरिटी पैच मिल जाएगा। इसके अलावा चेंज लॉग के अंदर कोई भी चेंजेस यहाँ पर नहीं लिखे गए हैं। बाकी चेंजेस के नाम पे तो भाई इस फ़ोन के अंदर अभी कुछ भी फिलहाल नहीं आया है, मतलब अपडेट के बाद में कोई भी चेंजेस नहीं है। सिर्फ आपके यहाँ जो हल्के फुल्के बग्स थे जो कि हमको बाय डिफॉल्ट देखने को मिले थे out of the box software के अंदर, उनको रेडमी ने फिक्स कर दिया है। बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, अपडेट के बाद बैटरी परफॉर्मेंस इंक्रीज हुए हैं। जितना मैंने नोटिस किया out of the box software में थोड़ी कुछ इश्यूज थे बैटरी रिगार्डिंग, बट वो इस अपडेट के अंदर टोटली फिक्स हो चुकी है और लगभग आपको एक दिन का पूरा बैटरी बैकअप अपनी इस redmi 13 5G के अंदर देखने को मिल जाता है। अब फ़ोन को चार्जिंग पर भी लगाए तो चार्जिंग स्पीड भी बहुत तगड़ी थी, मतलब एक घंटे के अंदर फ़ोन आपको पूरा चार्ज होने वाला है अपडेट के बाद में। नो डाउट चार्जिंग स्पीड बहुत ही औसम है। अब redmi 13 के अंदर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है और अपडेट के बाद में यूआई परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा स्मूथ है, मतलब आपको यहाँ पर कोई भी इशू नहीं होगा, कोई भी शटर लैग वगैरह नहीं मिलता, मस्त मक्खन से फ़ोन का यूआई मिलता है। अपडेट के बाद में रैम मैनेजमेंट चेक किया तो मेरे पास सिक्स जी बी रैम वेरिएंट है और मुझे यहाँ पर three point seven G B के आसपास रैम फ्री देखने को मिल रही है। और बैकग्राउंड के अंदर ऐप्स भी बहुत ही बढ़िया मैनेज होता है, मतलब इस मामले के अंदर तो ये फ़ोन का अपडेट बहुत मस्त है। अब ये रहा अपने redmi 13 5G का कैमरा। कैमरा के अंदर कोई भी नया फीचर नहीं आया अपडेट के बाद में। इनफैक्ट जो सारे फीचर्स आपको पहले मिल रहे थे वो सारे फीचर्स मिलते ही है, लेकिन अपडेट के बाद में भी हमने कुछ सैंपल्स को क्लिक किया तो यहाँ पर आप क्वालिटी देख सकते हो नॉर्मल और पोर्ट्रेट के अंदर कितनी बढ़िया आपको मिल जाएगी। और साथ ही साथ वन जीरो एट एम बी के अंदर भी जो क्वालिटी उसको थोड़ा सा इंप्रूव यहाँ पर करा गया है। फ्रंट कैमरे के अंदर भी आपको जो परफॉर्मेंस इस अपडेट के बाद में ठीक ठाक सी मिल जाएगी। और वीडियो के मामले में तो देखो बैक कैमरे से अगर वीडियो अच्छी निकालनी है तो लाइटनिंग कंडीशन अच्छी होनी चाहिए, वहीं पर फ्रंट कैमरे की क्वालिटी और भी अच्छी हो सकती थी। तो no doubt out of the box software से तो आपको यहाँ पर इंप्रूवमेंट जरूर से मिल जाएगा अपने कैमरा एप्लीकेशन के अंदर। अपडेट के बाद में बायोमेट्रिक्स को चेक करेंगे तो देखेंगे मैंने टैप किया और ओपन हो गया। फ़ोन की अनलॉकिंग स्पीड बहुत ही मस्त थी। इनफैक्ट यहाँ पर जो फेस अनलॉक है वो भी आपको बहुत ही तगड़ा मिलता है। बाकी इस अपडेट के बाद में बग्स के बारे में बात करें तो देखो कोई नया बग्स तो आपको इस अपडेट के बाद में अपने फ़ोन के अंदर नहीं मिलेगा, मतलब फ़ोन की जो स्टेबिलिटी है वो इस अपडेट के बाद में मस्त है। लेकिन जो नए बग्स थे जो कि आपको मिले थे अपने out of the box software के अंदर, उनको रेडमी ने यहाँ पर टोटली फिक्स कर दिया है। जितने भी छोटे मोटे बग्स आपको मिल रहे थे वो सभी को रियलमी ने यहाँ पर हंड्रेड परसेंटली फिक्स कर दिया है। चलो अब बात करेंगे कुछ बेंचमार्क स्कोर्स की। तो सबसे पहले एन टू टू बेंचमार्किंग की बात करें, अपडेट के बाद में टेस्ट परफॉर्म कर लिया है, जो स्कोर निकल कर आया है वो four lakh thirty five thousand के करीब देखने को मिल जाता है। सी पी यू जी पी यू का भी स्कोर आप देख सकते हो, आउट ऑफ द बॉक्स से अगर कंपेयर करें थोड़ा सा लिटिल बिट आपको यहाँ पर डाउनग्रेड जरूर से मिलता है। ये रहा गीक बेंच का स्कोर। तो यहाँ पर सिंगल कोर के अंदर आपको 961 का और साथ में आपको मल्टी कोर के अंदर 2205 का स्कोर मिल जाएगा। सीपी थ्रॉटलिंग टेस्ट परफॉर्म किया, सीपी थ्रॉटलिंग टेस्ट बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है फ़ोन, मतलब पूरा ग्राफ आपको यहाँ पर ग्रीन सा मिलेगा। अब अपडेट के बाद में BGMI की ग्राफिक्स मैंने चेक किया तो यहाँ पर स्मूथ प्लस अल्ट्रा की अभी भी मिल जाएगी, बैलेंस पे लेके अल्ट्रा और एच डी प्लस हाई की मैक्स ग्राफिक्स इस फोन के अंदर अभी भी मिल जाती है। परफॉर्मेंस की बात रही तो देखो परफॉर्मेंस के मामले में तो ये फ़ोन इतना अच्छा परफॉर्म पहले से ही नहीं कर रहा था, मतलब out of the box software में भी कहीं ना कहीं लैग बग्स हमको मिल रहे थे BGMI के अंदर, उसको रेडमी ने फिक्स नहीं किया है। और जायरोस्कोप का डिले आपको अभी भी मिल जाएगा। अगर पूरी परफॉर्मेंस टेस्ट को देखना चाहते हो तो आपके साथ में गेमिंग रिव्यू को मैंने शेयर किया था, उसको जाके आप चेकआउट कर सकते हो। और हाँ, वो गेमिंग रिव्यू अपडेट के बाद में ही टेस्ट किया गया है तो उसको आप बिल्कुल चेकआउट करना। फाइनली इस अपडेट के कंक्लूजन के बारे में बात करी जाए तो देखो नो डाउट अगर आपने redmi 13 5G को बाई किया है तो ये अपडेट आपके लिए मस्ट भी रिकमेंडेड है, क्योंकि जो भी छोटे मोटे प्रॉब्लम सबको इस फ़ोन के अंदर मिल रहा था वो फाइनली रेडमी ने फिक्स कर दिया है। तो ये अपडेट को आप बिल्कुल कर सकते हो। अगर redmi 13 5G को परचेज़ किए हो तो मस्ट भी आपने यहाँ पर वीडियो को लाइक करना है, चैनल को भी जल्दी सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपको और भी इस तरह की वीडियो फ्यूचर में मिल पाए। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।